इन दिनों मौसम एकदम से चेंज हुआ है तो वायरल है, स्वाइन फ्लू है, बहुत फैला हुआ है। सभी लोग अपना ख्याल रखें, बच्चों को भी हो रहा है, बड़ों को भी हो रहा है। मुझे फीवर तो नहीं है, लेकिन फिर भी मिजाज कुछ अलग ही है। <laughs> शुभी को भी सर्दी हुई थी तो दवा तो टाइम से लेना ही है और जिसने ज़रा भी लेट किया तो फिर बढ़ जाती है प्रॉब्लम। मुझे मतलब दवा खाई थी लेकिन पहले आराम मिला, फिर थोड़ी सी लापरवाही कर दी, फिर से बिगड़ना शुरू। आज मेरे भाई ने बताया है दवा, वो खाई है मैंने, अब मुझे आराम मिल रहा है। और शुभम का तो टिफ़िन बनना ही था, सुबह नाश्ता भी बनाना है क्योंकि हस्बैंड की भी ड्यूटी है और शुभम दोनों को सात बजे ही निकलना है। तो झटपट से जो बनाना था तो मैं उसमें मैंने प्याज, हरी मिर्ची काटी है, हरा धनिया सबसे पहले पानी गर्म करने के लिए रखा है केतली में और मटर निकाले हैं फ्रीज़र से, उन्हें भी धुल के रख दिया है। और ये है वर्मीसेली ड्राई रोस्ट की हुई, मतलब रोस्टेड सेवियाँ हैं ये। अब कढ़ाई पे तेल डाला है, दो तीन चम्मच जीरा डाले हैं और हरी मिर्ची और प्याज डाल करके भून लिया है। जब पोहे ना बनाना हो ना तो ये बहुत अच्छा नाश्ता होता है, बेस्ट ऑप्शन। प्याज हल्की फ्राई हो चुकी है, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और बहुत चुटकी भर लाल मिर्ची पाउडर और ये डाला हमने भुनी हुई सेवियाँ। पहले से ही आप रोस्ट करके रख लो सेवियाँ। मार्केट में जो आती हैं वो तो सूजी की होती हैं, गेहूँ के आटे की भी आप ले सकते हो। और सेवियाँ डाल करके भी ऑयल में अच्छे से पहले भून लेना तो एकदम खिली खिली बनती हैं। और अब ये फ्रोज़न हरी मटर है धुली, वो भी डाल दिया है। और मैंने इसीलिए पानी गर्म करने के लिए लगाया था कैटल में कि जैसे ही गर्म पानी हम डालेंगे जल्दी से पक जाता है। नमक स्वाद के अनुसार डाला और गर्म पानी था, तुरंत जैसे ही ढकेंगे तो बस बॉयल आने लगती है। और ये वर्मीसेली पुलाव या vermicelliupma इसे क्या बोलते हो, पर खाने में बहुत ही ज़्यादा सिंपल और टेस्टी होता है और इतनी जल्दी बनता है जितनी जल्दी अभी आप ये देख रहे हैं वीडियो में उतना ही जल्दी बना था, क्योंकि इसके सिवाय इसका कोई और प्रोसेस था ही नहीं। गैस बंद और ये रेडी। और कटा हुआ धनिया पत्ता डाला और जितनी देर ये पक रहा था दूध वूध भी तैयार कर लिया, चाय बना ली मैंने। यहाँ पर गरम गरम जैसे ही है ना सेवियाँ, उसके ऊपर डालो दो चम्मच घी और फिर मिक्स कर दो। यकीन मानो इसका टेस्ट इतना बढ़िया हो जाता है गरम खाने में। आप सूजी का उपमा बनाओ या फिर ये वर्मीसेली का उपमा बनाओ, लास्ट में जो घी डालते हो ना वो फ्लेवर आता है घी का खाने में, बहुत अच्छा स्वाद। और बस प्लेट तुरंत तैयार शुभम के नाश्ते की और उसका दूध, फिर तुरंत हस्बैंड के लिए चाय अदरक वाली और उनका भी प्लेट और शुभम का स्कूल lunchbox. तो सुबह झटपट से ये जो काम हुआ ना कि बस किचन से फुर्सत, ऐसा ही मैं चाह रही थी। <laughs> वैसे तो भुसावल में गर्मी भी शुरू हो गई है और कुछ तबीयत का मिजाज भी ठीक नहीं है। ऐसा लग रहा है कि जैसे गर्मियों में नहीं लगता, खिचड़ी पतली पतली रहे, बस वो खाना है, कुछ हल्का सा खाना है। तो वही मैं शुभम से पूछूँ, शुभम रात के खाने में क्या बनाए? दो तीन हम लोगों ने इरादे बनाए, फाइनली आ गए हैं दलिया की खिचड़ी पे। मैं सोच ही रही थी तो उसमें वेजिटेबल्स डाल करके दलिया की खिचड़ी बहुत अच्छी लगती है, तो वही बना रही हूँ। और मेरी ना तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं है, ऐसे आज दिन में तो बिल्कुल भी ना बनाने का मन हो रहा था खाना, ना खाने का मन कर रहा था। पर यह है कि करना तो है ही, तो धीरे धीरे करके दोपहर वाले काम हुए, फिर शाम को वही रोज़ वाले काम हुए। आज तो साढ़े सात हो रहे हैं और अभी तक रात के खाने की तैयारी भी नहीं की है मैंने। आ, अब शुरू करती हूँ, जल्दी से बन जाएगा, वन पॉट मील है, टेस्टी और हेल्दी। आज की दोनों ही रेसिपीज़ ऐसी हैं कि जब आपका दिल करे कि ज़्यादा देर मुझे किचन में नहीं रहना है और झटपट से बन जाए, टेस्टी भी हो और हेल्दी भी हो। यह है गेहूँ के सूजी, यानी कि दलिया, दलिया कहते हैं इसको, गेहूँ का। बस इसको ड्राई रोस्ट कर लेंगे। वैसे मैं भून के ही रखती हूँ, लेकिन अभी मैंने नहीं भूना था, तो इसलिए हाफ़ कप जितनी दलिया मैंने भून ली है। और ये हरी मूंग छिलके वाली मूंग की दाल, और इसको भी मैं हाफ़ कप ही ले रही हूँ। आप चाहें दोनों में से कोई कम ज़्यादा कर सकते हैं, हाफ़ कप दोनों ही बराबर लिया है मैंने। और मूंग दाल में पानी डाल करके इसको साइड में रख देंगे। अब इसके लिए हमें चाहिए कुछ सब्जियाँ, क्योंकि वेजिटेबल दलिया बनाऊंगी मैं, और मूंग की दाल भी है और दलिया भी है और सब्जियाँ भी हैं। वन पॉट मील में ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। बच्चों को खिलाना हो उसके लिए भी बढ़िया है, बड़ों को खाना है उनके लिए भी अच्छा। तो ये एक ऐसी चीज़ है ना कि फैमिली में कहीं बच्चे भी हैं बड़े भी हैं, अब सबके लिए अलग अलग क्या बनाओ, तो आप ये बनाएंगे तो सबके लिए काम आने वाली है। बस मैंने यहाँ पर लौकी को छील के काट लिया है, गाजर ली है, थोड़ी सी फ्रोज़न हरी मटर निकाली है, और टमाटर, प्याज, हरी मिर्ची, अदरक, हरा धनिया, ये सब तो रेगुलर जैसे कि हर चीज़ में हम लोग डालते ही हैं। तो बस सब मैंने काट के तैयारी कर ली है, साइड में रखते जाएंगे। जैसे ही आपने ये सब चॉपिंग कटिंग का काम किया कि फिर झटपट से सिर्फ छौंकने का काम रहता है और एक सीटी में ये दलिया तैयार हो जाता है। यहाँ पर मैंने गाजर और मटर धुल के रख ली है। और ये है अगारो का केटल, इलेक्ट्रिक केटल। इसमें ना बहुत जल्दी से पानी गर्म हो जाता है झटपट से। अभी जैसे कि मैं दलिया छौंकूंगी उसके पहले ही मैंने यहाँ पर लगा दिया है। ये ट्रैवल फ्रेंडली है, पोर्टेबल है, आप कहीं भी बाहर भी ले जा सकते हैं, बढ़िया है, यूज़फुल है। अभी मैंने कुकर में डाला है घी, जैसे ही गर्म हुआ मैंने जीरे डाले हैं, प्याज और हरी मिर्ची डाली है और बस इनको भून लेंगे। प्याज को हल्का सा फ्राई होने देंगे।
जैसे ही प्याज फ्राई हो चुकी है, बस इसमें अदरक डाल दिया है। एक चम्मच मैंने ग्रेट कर लिया था अदरक को और टमाटर डाल दिया है, गाजर, मटर और लौकी। आप इसमें फूल गोभी, बंद गोभी भी डाल सकते हैं। मैंने अभी डाली है हींग, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और चुटकी भर मिर्ची पाउडर। नमक स्वाद के अनुसार डाला है और सबको डाल के मिक्स कर लेंगे। मैंने लास्ट में जो ये हींग डाली है ना, इससे क्या होता है कई बार तुरंत तुरंत घी या तेल गरम में हींग डालो ना, उसमें खुशबू थोड़ी सी कम हो जाती है। लास्ट में डालो हींग तो खाने में बहुत अच्छा हींग का स्वाद आता है। अभी मैंने धुली हुई डाली है मूंग की दाल और ये भुना हुआ दलिया। हाफ़ कप दलिया डाली है और उतनी ही मूंग दाल है। सब्जियों के साथ पहले कुछ मिनट अच्छे से भून लो। जितना अच्छा भुन जाएगा सब्ज़ी, दाल कुछ भी है तो वो अच्छा सौंधापन हो जाता है। बढ़िया सा घी में अच्छे से भून गए हैं। वैसे ड्राई रोस्ट किया हुआ दलिया रहता है एकदम, अगर आप ड्राई बनाएँगे तो यही दलिया खिला खिला बनेगा, क्योंकि मुझे खिचड़ी बनानी है, पतला रखना है। और ये डाला मैंने इलेक्ट्रिक केतली से गर्म पानी। जितनी देर मैंने पानी गर्म करने रखा, यहाँ ये प्रोसेस किया, पहले ही पानी गर्म हो चुका था, बंद कर दिया था मैंने केतली। बस गर्म पानी डाला और बंद किया। गर्म पानी हम किसी भी कुकिंग प्रोसेस में डालते हैं तो कुकिंग टाइम हमारा बच जाता है, वो जल्दी से गर्म हो जाता है, क्योंकि जितनी देर पानी गर्म होना, हमने गर्म पानी डाला तो स्टीम जल्दी बन जाती है। कटा हुआ धनिया पत्ता भी रेडी है कि जैसे ही एक विसिल आएगी हम गैस बंद कर देंगे और जब पूरी स्टीम निक, निकल जाएगी तब आप कुकर खोलो। मैं तो हमेशा ही मतलब यही करती हूँ, चाहे चावल बनाऊँ दाल बनाऊँ, तुरंत नहीं खोलो। और बस यहाँ पर दलिया की खिचड़ी रेडी। थोड़ा गर्म पानी पीना हो तो बस वही मैंने अभी पानी डाला है। मिनटों में मतलब क्या सेकंड्स में ही पानी गर्म हो जाता है। बस ये देखो, तो इसको क्या है ना बॉटल की तरह है, इसमें कॉर्ड लगानी होती है जब आपको फिक्स करना है, और जब आपका काम नहीं है आप कॉर्ड हटा लो। बस ये जिन लोगों को एकदम गर्म पानी पीने की रेगुलर आदत है, कहीं बाहर जा रहे हैं तो अलग से केटल ना ले जाना हो क्योंकि उसमें नीचे प्लेट लगानी होती है, कॉर्ड भी अलग से रहती है। ये क्या बैग में डाल के भी ले जा सकते हैं। और बस पूरी स्टीम निकलने के बाद कुकर खोला, ऊपर से डाला कटा हुआ धनिया पत्ता और ये रेडी हो चुकी है दलिया की खिचड़ी। बहुत टेस्टी लगती है और ख़ासकर तब जब बहुत कुछ हैवी खाना नहीं खाना हो, बीमार <laughs> लोगों के लिए भी है ये और नॉर्मल लोगों के लिए भी है ये। मतलब कई बार खुद ही दिल करता है कि कुछ इस तरह का खाना खाएं, है ना। अब तो गर्मी आ रही है, ऐसी ख्याल आते ही रहने आए दिन रात के खाने में, स्पेशली dinner time पर। और जब मैं और शुभम हैं, रात का खाना सिर्फ हम दोनों का ही है, हस्बैंड नहीं है, ड्यूटी पे गए हैं, तो फिर हम दोनों के लिए तो ये सब इसी तरह की चीज़ें सही है रात में। फिर भी बच ही जाता है थोड़ा बहुत भी। और ये भुने हुए पापड़ हैं, रोस्टेड पापड़, दलिया की खिचड़ी है, मूंग दाल दलिया की और हरी चटनी। तो बस हमारा यही सिंपल और टेस्टी वाला dinner <laughs> आप ज़रूर ट्राई करिएगा। Thanks for watching, bye bye, take care, अपना ख्याल ज़रूर रखना।